देर रात लगभद दो बजे जब पूरा इलाका गहरी नींद के आघोश में था मनसौर के द्वारखाधीश मंदर के चैनल गेट पर ये तीन नकापोस चोर ताला तोड़ने की जुगत लगा रहे थे चैनल के गेट पर दो बड़े बड़े ताले लगे थे और चोरों को पहले से अंदाजा था कि ये ताले काफी बड़े और भारी हैं उन्हें किसी चीज से तोड़ना मुश्किल होगा तभी तो चोर अपने साहाथ एलेक्ट्रिक कटर लेकर आये थे बिना देर किये वे कटर से चैनल गेट पर लगे तालों को काटने में जुट गए ताले काट कर चैनल गेट खोलने में चोरों को लगभग एक मिनट का वक्त लगा चैनल गेट खुलते ही वे अपने असली टार्गेट की ओर बढ़े असली टार्गेट यानि मंदिर की दान पेटी जो चैनल गेट के ठीक सामने यहाँ नीचे थी चोरों ने सोचा था कि गेट तोडेंगे और दान पेटी ले उडेंगे पर ये क्या दान पेटी तो यहाँ पर इस तरह से फिक्स की गई थी कि उसे उठाना तो दूर हिलाना तक मुश्किल हो रहा था एक छोटी रोट का भी इस्तेमाल किया पर कोई फायदा नहीं हुआ तीनों ने मिलकर काफी जोर लगाया पर दान पेटी तस से मस न हुई ऐसे में चोरों ने तुरंत ये फैसला लिया कि क्यों ना इसे भी एलेक्ट्रिक कटर से ही काट दिया जाए मंदिर की ही बिजली इस्तिमाल करके कटर चालू किया और एक चोड जुट गया दान पेटी को काटने में बाकी दो पहरा देते रहे दान पेटी काफी बड़ी थी और उसे पूरी तरह काट पाना काफी मुश्किल था पर चोरों ने उसे नीचे से काम भर के लिए बस इतना काट लिया कि अंदर का सारा पैसा और सामान निकालने में कामियाब रहे वारदात को अंजाम देने के बाद चोर मौके से फरार हो गए और ये पूरी घटना मंदिर में लगे सी सी टीवी कैमरे में कैद हो गई हैरानी की बात ये रही कि रात के सन्नाटे में भी एलेक्ट्रिक कटर चलने की आवाज मंदिर के पास ही रहने वाले पूजारी और उसके परिवार को सुनाई नहीं दी और नहीं आसपास रहने वाले दूसरे लोगों को पूजारी का कहना है कि सुभे जब वो पूजा के लिए मंदिर आए तब उन्हें चोरी का पता चला आपको बता दें कि जिस द्वार का धीश मंदिर में ये चोरी हुई वो मंसौर के मशुहूर पश्पतिनात महादेव मंदिर परिसर के काफी नस्दीक है ऐसे में इसकी सुरक्षा को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं दान पेटी में कितने रुपए थे ये जानकारी अभी नहीं मिल पाई है लिकिन बताया जा रहा है कि पेटी को काफी समय से खाली नहीं किया गया था ऐसे में माना जा सकता है कि चोरों के हाथ मोटी रकम लगी होगी पुलिस अब उनकी तलाश में जुटी है NBT Online की रिपोर्ट